पाना ती पाता विर्मनी जिक्खाप धंक्समादियो नी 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 पादना के लिए जाने लगा, एक गांते बैठने लगा, तो उसके अंदर गरस्त की मुह मूरता बाकी थी, यानि कि कभी उसको लगता था कि मैं तो गरस्त में ठीक था, कोई खाना वगएरा खूम मिलता था, करी टाइम खाना खाता था, गरस्त के सुख थे, कभी आओ, कभी खाओ, कुछ भी पहनो, कभी कुछ भी रहो, कभी लगता था कि जो भिक्कु जीवन है, ये ज़्यादा अच्छा है, इसमें कमानी चिंता नहीं है, खानी चिंता नहीं है, धम देशना देनी है, तो बद्दे में कुछ मिलना है, सब के साथ रहना है, कोई दुनियादारी न तो ना तो वो ग्रस्त में ही जा पा रहा था और ना ही भिक को ही जीवन में आगे प्रगती कर पा रहा था. य Если विपस्ना साद्रा में कोई प्रगती, बड़ा परशान था और खीसता भी था. परशान ही होता था कि, अरे मैं कहा चकर में से फस गया. कही बार सोचा कि इस जंजाल से निकलें तो अगर मर जाएं तो ज़्यादा अच्छा रहें मगर भगवान बुद्र ने तो बता रखा है कि अगर किसी ने अतहंता भी की अतहंत भी हुआ यानि आत्मत्या भी की सुसाइट भी किया तो भी पीछा छोटने वाला नहीं है क्योंकि एक सुसाइट करने का पाप और साथ में जुड़ेगा और जहां आगे अगला जनम लेगा वो साथ में जाएगा और उसका डंडोर देना पढ़ेगा वो और भुकतेगा तो कामर बढ़ जाएगा चोगी धम में आसता है और जानता है कि ऐसा होगा इसनी आत्मात्या का प्रियास उसने कभी सोचा किया नहीं इसी चकर में चलता चलता समय वीता गया तो एक वार उसने मन बनाया कि अब मैं भिक्कु जीवन ही जीओंगा चाह कुछ हो जाए और पक्ता मन करने के साथ साथ ही उसने अपना सारा आलस छोड़ा और पूरी ताकस से महनत की उद्ध्यो किया और उतना उद्ध्यो किया उसने कि बहुत जल्दी ही अरत हो गया ये चर्चा चली भिक्कुओं में भगवान के पास आई कि ये जो भिक्कु है सुप दादा सक है ये इतनी जल्दी अरत कैसे हो गया जबकि ये तो बड़ा आलसी था बड़ा निकम्मा था और ये कोई महनत नहीं करता था फिर ये कैसे हो गया तब भगवान बुद्ध ने गाथा नंबर 112 कहिए महनत ना करे विपसना साधना ना करे हीन वीरियो हीन का मतलब होता है तुछ और थोड़ा और वीर माने होता है बहादुर यानि काम करना वीरियो माने काम करने वाला इसे भिक्कु का नाम है धम वीरियो धम वीरियो का मतलब है धम का वीर यानि जो धम में वीर्टा से काम कर उसको वीरियो बोलते हैं, तो धम वीरियो, तो कोई हीन वीरियो का मतलब है, कि वीर है मगर हीन ताम है, छोटा काम करने का वीर है, यानि आलसी है बहुत जादा, तो कोई अगर आलसी है या बहुत जादा ऐसा वीर है, जो छोटे काम करता है, बड़े काम करने के हिनमत नहीं क क्या काम करें वीरिये मार भतो दड़हंग दड़हंग का मतलब है दड़ता से और वीर माने वीर और मार माने भतो वीरिये मार भतो का मतलब है कि जो दुख है जो मार है जो कष्ट है उसको अच्छी तरह से भत करने वाला वीर यानि कि दड़ता से उद्धोग करने वाला मेहन करें जीवन में बजाए इसके कि वो आलस से और निकम्य पन से सौ साल तक भी जीए तो उस भिक्कु ने जो भिक्कु सुपदास था सुपदास भिक्कु ने सुपदासक ने एक बार मन में बना लिया कि हम धर्ट्रा से काम करूँगा तो उसका बेडा पार हो गया और वो 2011 ये खाडू कॉंड़ई की कता है खाडू कॉंड़ई थेर थेर की एक वार खाडू कॉंड़ई थेर जंगल में विपसना करने के बाद भगवान बुझ से मिलने लिए जा रहे थी रास्ते में एक परवत मिला उचा तो उन्होंने सोचा के थोड़ा यहां विपसना साधना कर ली जाए वो वहाँ परवत पे मुचाई के स्थिर पे जाके और ध्यान साधना के लिए बैठ गए वही रास्ते से एक लुटोरों का गैंग आ रहा था समू आ रहा था और वो काफी ठके वे थे क्योंकि उन्होंने रात में लूट पाट की तो उन्होंने भी वो परवत देखा और उन्हें सोचा कि उचे परवत पर आराम से थोड़ी देर सो जा जाते हैं जब वहाँ वो पॉंचे और तो यह जाके ऑनका ध्यान बंगुआ भंग उने के बाद उन्हें लोगों को देखा जब लोगों को वहाँ देखा तो जो चोड़ थे उन्हें बड़ी जिग्यासा हुई कि इसके पास में तो कोई सामान भी नहीं है और दूसरी उन्हें जिग्यासा इस बात की हुई कि यहाँ शांती से बैठा हुआ है और इसके चेहरे पर बड़ा सुख है बड़ी शांती है जबकि हम इतना सामान लूट के लाए हैं और इतना सामान हम लूटते हैं और रोज हम लूट पाट का सो से रहते हैं हमारे चेहरे फिर भी असांत है हम फिर भी परिशान है और हमारे गर में कोई तर्क्ती भी नहीं और इस जैसी संत्री तो हमारे पास है नहीं तो वहाँ चोरों के सदार और चोरों ने वहाँ उन से पूछा कि आप इतना शंत क्यों हो, आपके पास तो कुछ सामान भी नहीं है, क्या आप सुखी हो, जो कॉंड़ई बिखू है, खाड़ू कॉ तोला हमने, फिर भी आप बिना सामान के सुखी कैसे हैं, जब कि हम तो इतना सामान लेके घूमते हैं, इतना सामान हमारे पास है, फिर भी हम दुखी है, फिर भी अले दिन चोरी का प्लान बनाते रहते हैं, तब उन्होंने बताया कि अगर ये जो सामान है, ये सामान जो साथ होता है यह हमारा राग है यह हमारा दोईस है एक वार जो सामान हमारे पास आता है फिर वो सामान हमान लिए बेकार हो जाता है हमें और सामान चाहिए ऐसे हमारी तरशना का चक्र है जो चलता रहता है और हमें और और चाहिए, और चाहिए, और चाहिए, और जितना हमें मिलता रहता है, हम उतनी की चाहत करते रहते हैं, हम इस भावन चक्क में फस जाते हैं, और इसमें फसने की बाद में हमें सुखत और दूब की बात है, हमें दुखी-दुख प्राप्त होता है, तो वो पूछते हैं कि जो खाडू कॉंड़े हैं कि आपको पवज्जा ग्रहन करनी पड़ेगी, तो आपको इसका रहसे, इसकी जानकारी सही से मालू होगी, क्योंकि मेरे सब्द बताने से इतना नहीं होता, जो पट्टी पट्टी है, वो पूरी तरह से ठीक तरह से जानी जाएगी, तो सारे जितने भी चोर होते हैं, वो भिक्कु से प्रात्ना करते हैं, कि हमें पवज्जद हैं, भिक्कु उनको वहाँ पवज्जद करते हैं, और पवज्जद करने के बाद में भगवान बुद के पास लेके जाते हैं, सारी बात भगवान बुद्ध के संग्यान में आती है तब भगवान बुद्ध ये गाथा जैत्पन में कहते है यो चै वस सतंग जीवे दुप पईयो ऐ समाहितो एकाहं जीवीतं सैयो पईये वन तस्से जायो गाथा नमबर 110, 111, 112, 113, 114 और 115 ये लगबग सारी एक सी है, इनमें एक की सब्द बदल रहा है, कताएं अलग लग है मगर लगबग सब्द का जो मतलब है वो एक साही है, ये ध्यान देने वाले बात है क्योंकि पहले वाले सब्द के अंदर जो आता था, वो आता था, सील आता था जो गाथा नमें 110 है, उसमें सील की बात है, एक के दुसील है और एक के सील अच्छे है तो ये कहते हैं, यो चै वस सतंग जीवे, यानि कोई अगर जीवे, जीवित है कैसे वस सतंग, वस माने वरस वरस और सतंग माने 100, 100 साल तक कोई जीए दुपईयो ए समाहितो, दुपईयो का मतलब है दुस प्रग्या के साथ, जो खराब समझ है यानि जैसे चोरो की खराब समझ है, चोर लूटते हैं, अच्छी समझ नहीं है मगर अच्छी समझ क्या है कि लोगों का कल्यान करें, उसको अच्छी समझ बोलेंगे तो समझ तो है, मगर लूटने की है, दुपईया है, दुस प्रग्या है और ए समाहितो, और अस्थर चित है, यानि जो मन है वो अस्थर है सुबह रात को लूटते हैं, सुबह को फिर प्रग्राम बनाते हैं, रात को लूटते हैं, फिर प्रग्राम बनाते हैं, चित में स्थर ताई नहीं है सामान और चाहिए और चाहिए और चाहिए अस्रिचत है एक आहंग जीवितंग सेयो एक आहंग जीवितंग सेयो का मतलब है एक ही बार यानि कि जो एक एवल एक ही बार स्रेश्ठ है जीवित रहना कब 25 जायो 25 का मतलब है पईयावान का पईयावान यानि प्रग्यावान समझदार का जायो माने ध्यानी का यानि ध्यानी का एक वार का जीवन ही जो वो ये किवार जीले सिर्फ ध्यान में समझदारी से वो बहतर है सौ साल तक अगर खराब प्रग्या के साथ जीते हैं तो उससे यह गाथा नमबर 111 धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी तूथियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी दूतियम पी धम्ममर सर्णु गच्छाम। दूतियम पी धम्ममर सर्णु गच्छाम। दूतियम पी संगर सर्णु गच्छाम। दूतियम पी सर्णु सर्णु गच्छाम। ततियं पी बुद्धम सर्मं गच्छामी ततियं पी बुद्धम सर्मं गच्छामी साथो, साथो, साथो कामेस मिच्च डरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी